नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। मैं सुमित शर्मा technoshyam चैनल में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप अपने OBS studio को अपनी एलईडी स्क्रीन पर कनेक्ट कर सकते हो और OBS studio के अंदर जो सीन आ रहा है उस सीन को आप फुल स्क्रीन पर अपने एलईडी टीवी या फिर जो एलईडी वॉल होती है, एलसीडी वॉल होती है, उस पर कैसे दिखा सकते हो। बहुत ही आसान है। यहाँ पर आप देख रहे हो मैंने अपना एक टीवी यहाँ पर कनेक्ट कर रखा है और दो मॉनिटर यहाँ पर कनेक्ट कर रखे हैं। तो सबसे पहला काम आपको ये करना है, जो आपका लैपटॉप है या फिर आपका पीसी है तो उसमें आपको अपना एचडीएमआई केबल ले लेना है और एचडीएमआई केबल से आपको अपना टीवी या फिर आपकी जो एलईडी वॉल है उसे आपको कनेक्ट कर लेना है। सिंपल है, जो लैपटॉप में आपका एचडीएमआई पोर्ट होता है उस एचडीएमआई पोर्ट पर आपको एक एचडीएमआई केबल कनेक्ट करनी है और उसका दूसरा एंड आपको अपनी एलईडी स्क्रीन पर या फिर जो आपका एलईडी टीवी है, एलसीडी टीवी है, उसके एचडीएमआई पोर्ट पर कनेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको जाना है अपने पीसी पर और यहाँ पर आपको डुअल मॉनिटर का सेटअप कर लेना है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है सेटिंग्स पर और उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा डिस्प्ले। डिस्प्ले पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है, टिक करना है इस पर एरो पर, और उसके बाद यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाएगा एक्सटेंड these displays. तो यहाँ हम कर देते हैं एक्सटेंड these display. उसके बाद आपको कीप चेंजेस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कीप चेंजेस पर क्लिक करोगे अब आपको यहाँ पर दो अलग-अलग डिस्प्ले दिखाई देने लगेंगे, डिस्प्ले वन, डिस्प्ले टू। ये सेटअप करने के बाद अब आपको अपना OBS studio open कर लेना। तो मैंने अपना OBS studio open कर लिया है। यहाँ पर मैंने कुछ सीन क्रिएट कर रखे हैं, आप देख सकते हो यहाँ पर इस तरह से सीन हमने बना रखे हैं और जो सोर्सेज हैं वो हमारे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, जो सोर्सेज हमने ऐड कर रखे हैं। OBS studio के बारे में अगर आपको ज़्यादा जानना है, ज़्यादा सीखना है कि ये सारा कुछ हम कैसे करते हैं, तो इसकी बहुत सारी वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर रखी है। आपको हमारे चैनल पर OBS studio की एक पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से जाके आप OBS studio को पूरी तरह से सीख सकते हो। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं जो हमारी एलईडी स्क्रीन हमने कनेक्ट कर रखी है उस पर हम अपनी OBS studio की इस स्क्रीन को कैसे दिखा सकते हैं, वो भी फुल स्क्रीन में, या एलईडी बॉल पर दिखाना चाहता हूं तो उसके लिए क्या करना होगा वो आप यहाँ देख लीजिए। यहाँ पर आप देख रहे हो सीन्स का ऑप्शन आ रहा है। मान लो हमारा ये लाइव वाला सीन यहाँ पर चल रहा है, इस पर मैं राइट क्लिक करूंगा। उसके बाद मैं फुल स्क्रीन प्रोजेक्टर सीन पर अपना कर्सर लेके जाऊंगा तो यहां पर जो भी हमने अपना एलईडी टीवी या मॉनिटर कनेक्ट कर रखा होगा वो यहां पर शो हो जाएगा। हमें यहां से सोनी टीवी में सिलेक्ट कर लेता हूं और जैसे ही मैं ये सिलेक्ट करूंगा तो हमारा पूरा जो सीन है आप देख सकते हो, पूरा सीन हमारा यहां पर शो होने लगा है। हमारी एलईडी स्क्रीन पर आप देख सकते हो हमारा पूरा विंडो, पूरा सीन हमारा यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब OBS के अंदर जो भी हम लाइव कर रहे हैं, जो कुछ भी हम कर रहे होंगे, सारा का सारा हमारा एलईडी स्क्रीन पर दिखाई देता रहेगा। और अगर आपको कोई सीन चेंज करना है, मान लो मैंने यहाँ पर सीन चेंज कर दिया राइट बैक, मैंने यहाँ पर राइट बैक सीन चेंज कर दिया। आप देख सकते हो ओबीएस में मैंने यहाँ पर सीन चेंज कर दिया है, लेकिन हमारा एलईडी स्क्रीन पर वही सीन अभी तक प्रोजेक्ट हो रहा है, वही सीन वहां पर चल रहा है। इसका मतलब है आप अपने लैपटॉप में या ओबीएस में कुछ भी यहाँ पर कर रहे होगे, कोई भी चेंजेस वगैरह आप यहाँ पर कर रहे हो, तो वो चेंजेस आपका एलईडी स्क्रीन पर दिखाई नहीं देगा। अगर आप चाहते हो कि ये जो राइट बैक वाला सीन है ये सीन आपको प्रोजेक्ट करना है, तो सिंपल सा आपको यहाँ पर फिर राइट क्लिक करना है, फिर से आपको फुल स्क्रीन प्रोजेक्ट पर जाना है और सोनी टीवी सिलेक्ट कर लेना है, तो ये सीन आपका चला जाएगा एलसीडी स्क्रीन पर। अब मान लो यहाँ पर हमने इंटरमिशन वाला लगा दिया है जो कि हमारी एलईडी स्क्रीन पर आ रहा है, लेकिन मैंने यहाँ पर ओबीएस में सीन चेंज कर दिया। मान लो लाइव वाला सीन मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया और इसे मैं कर देता हूँ प्रोजेक्ट, ठीक है, मैंने यहाँ पर इसे प्रोजेक्ट कर दिया। तो यहाँ पर आप देख रहे हो obs studio पर भी हमारी वही स्क्रीन है और एलईडी स्क्रीन पर भी हमारी वही स्क्रीन है। लेकिन आप चाहते हो कि आप लैपटॉप पर कुछ भी काम कर रहे हो, आपकी एलईडी स्क्रीन पर ये सब कुछ चलता रहे, जो भी लाइव हो रहा है वो आपका चलता रहे, या फिर आप जो रिकॉर्ड कर रहे हो वो चलता रहे। तो मान लो मैं यहाँ पर अपने obs studio को मिनिमाइज कर दे रहा हूँ, ठीक है, मैंने यहाँ पर मिनिमाइज कर दिया और मैं यहाँ पर और कोई भी काम यहाँ पर कर रहा हूँ, कुछ भी काम यहाँ पर मैं कर रहा हूँ अपने लैपटॉप पे, लेकिन हमारी जो एलईडी वॉल है, एलईडी स्क्रीन है, उस पर हमारा कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, वहाँ पर केवल वही स्क्रीन दिखाई दे रही है जो हमने प्रोजेक्ट कर रखी है। तो दोस्तों इस तरह से बहुत ही आसानी से आप अपने obs studio की स्क्रीन को अपनी टीवी या फिर एलईडी वॉल पर शो कर सकते हो, दिखा सकते हो फुल स्क्रीन में। और इस दौरान आप अपने लैपटॉप पर, अपने पीसी पर कोई भी काम करते रहोगे, आपकी एलईडी स्क्रीन पर वो दिखाई नहीं देगा। एलईडी स्क्रीन पर सिर्फ आपको ओबीएस का जो आपने प्रोजेक्ट किया है वही आपको दिखाई देगा। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी हो, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।